सो, सबसे पहले हम बात करेंगे ltts लिमिटेड के बारे में। अगर हम कल के दिन की बात करें तो कल के दिन आपने देखा होगा कि इन स्टॉक में लगभग सात से लेकर आठ परसेंट का हमें जोरदार गिरावट देखने को मिला था और इतनी बड़ी गिरावट के पीछे के रीजन भी बहुत बड़ा रीजन था। तो दो रीजन था, एक तो कंपनी के जो क्यू फोर के नंबर थे वो कुछ खास नहीं थे, एक बहुत ही म्यूटेड नंबर कंपनी ने प्रेजेंट किया था। उसी के साथ साथ स्टॉक में और भी ज्यादा इस प्रकार की गिरावट हमें इसलिए देखने को मिला क्योंकि मैनेजमेंट के नेगेटिव गाइडेंस भी हमें देखने को मिला। आप देख सकते हो एक्चुअल में नंबर के प्रति स्टॉक में तीन चार परसेंट की गिरावट होना चाहिए था, बट नौ परसेंट गिरावट हमें इसलिए देखने को मिला क्योंकि एक तो नंबर बहुत ही खराब थे जो कि बाजार के एस्टिमेट को भी इसने मिस किया। उसी के साथ साथ जो मैनेजमेंट ने गाइडेंस दिया, जो इसके नए साल है एफ आई ट्वेंटी फाइव, उनके जो गाइडेंस है उन्होंने लोअर गाइडेंस कर दिया कि एफ आई ट्वेंटी फाइव में हमारा जो ग्रोथ है उतना कुछ खास नहीं रहेगा, जो कि आप यहाँ पे आप देख भी सकते हो। वो एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि एट से लेकर टेन परसेंट के उनके इनकम में आपको ग्रोथ देखने को मिल सकता है। उसके पीछे का बहुत सारे रीजन है कि बहुत बड़ा इंपैक्ट आया स्लो डाउन में, रिसेशन में, और भी जो क्लाइंट जिस प्रकार के इनमें स्पेंड करते थे पहले वो अभी उस प्रकार के वो कर नहीं रहे। तो ढेरों सारे रीजन है जिसके चलते कंपनी की जो ग्रोथ है इस एफ आई ट्वेंटी फाइव में आपको थोड़ा बहुत स्लो डाउन और थोड़ा बहुत म्यूटेड ही देखने को मिल सकता है। और इस प्रकार के अगर गाइडेंस आएगा और ऊपर से स्टॉक छः छः महीने में आज भी देखोगे तो पंद्रह परसेंट की तेजी और पांच साल में एक साल में, मतलब सबसे इंपॉर्टेंट चीज तो स्टॉक टॉप पे था और हम ये उम्मीद कर रहे थे कि नंबर थोड़ा भी अच्छा आ जाए तो ब्रेकआउट देके सात से लेके आठ हजार या नौ हजार तक भी स्टॉक जा सकता है, क्योंकि जब जब ये ऐसे पुराना लेवल दो साल ढाई साल लेवल पुराने लेवल को ब्रेकआउट देता है उसके बाद बहुत बड़ा मूव आता है। बट अनफॉर्चुनेटली कि वो नंबर इतने सुपर डुपर नहीं थे जो कि बाजार अप्रिशिएट करे और उसी के साथ साथ और तड़का लगा दिए मैनेजमेंट के नेगेटिव गाइडेंस ने। तो अब नेक्स्ट क्या करना चाहिए, देखो नेक्स्ट क्या अभी इस ब्रेकआउट के लिए हमें थोड़ा सा और हो सकता है और सिक्स मंथ होल्ड करना पड़े, बट अल्टीमेटली हर किसी को पता है कि आज तो कल छः हज़ार कोई परमानेंट लेवल तो है नहीं, ये भी ब्रेक होगा, सात हज़ार भी जाएगा, आठ हज़ार भी जाएगा, नौ हज़ार भी जाएगा, फ्यूचर में दस हज़ार भी जाएगा। तो आप अच्छी कंपनी आप इसमें बिंदास होकर बने रह सकते हो। किसी को क्या एंट्री मतलब क्या किसी ने अगर अभी तक फ्रेश बाई नहीं किया या फिर यहाँ पे बाय करना चाहते थे बट वो मौका छूट चुका है, तो कि अभी बाय करना चाहिए। देखो अभी स्टॉक टॉप लेवल से सिर्फ रफली बीस परसेंट गिरा है, या फिर बोल सकते हो कि छह हजार के स्टॉक चार हजार आठ सौ यानी कि बारह सौ पॉइंट डाउन है, लगभग बीस परसेंट। देखो बीस परसेंट डिस्काउंट काफी एक स्टॉक में लगाने की, वो भी ऐसे फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी में। लेकिन जब स्टॉक एक लेवल पे है, यानी कि या तो अपसाइड जाके ये फाइव थाउजेंड को दोबारा अचीव करे, उसी लेवल को सस्टेन करे, तब चाहो तो आप एंट्री ले सकते हो, या फिर ये स्टॉक गिर के साढ़े चार हजार पे आ जाए जो कि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तब भी चाहो तो आप अपने इसमें अपना एंट्री लेने के बारे में डिस्कस कर सकते हो। बट कंपनी सॉलिड है, आप देख सकते हो कि स्टॉक जब भी चलता है, जब भी ब्रेकआउट देता है तो एक बहुत बड़ा रैली आता है और जब भी कंसोलिडेशन दिखाता है वो बहुत बड़ा, यहाँ से इतना मुश्किल से इतना अच्छा रिकवरी दिखाता है, पर ठीक है चलते रहते हैं बाजार में ये चीजें। तो ठीक है, अगर स्टॉक और भी अगर गिरे बीस परसेंट आज डाउन है और भी दस परसेंट गिरे तो चाहो तो आप उस गिरावट का भी फायदा उठाने के बारे में डिसीजन ले सकते हो। एल एन टी ग्रुप की कंपनी है तो उसमें कोई पैनिक करने की जरूरत नहीं है। आज गिरा है तो कुछ दिन बाद फिर से आपको धीमे धीमे रिकवर करते हुए आपको देखने को मिल जाएगा। देन अगला स्टॉक की बात करें तो इसी के वाई वन तो LTI Mindtree लिमिटेड। इसकी अगर हम कल के दिन की बात करें तो कल के दिन इन स्टॉक ने एक बहुत ही अच्छे परफॉर्मेंस दिया था, लगभग तीन साढ़े तीन परसेंट की तेजी। लेकिन उससे एक दिन पहले देखोगे तो आपको स्टॉक में इस प्रकार के डाउन नजर आएगा। उसके पीछे भी रीजन आपको पता है कि कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर, अगर आप इसके भी क्यू फोर के नंबर को देखा होगा तो इसके नंबर में कोई बहुत बड़े जोश नहीं है। कंपनी के प्रॉफिट एक सौ एक परसेंट से फॉल हुआ है, कंपनी की इनकम में सिर्फ दो सौ दो परसेंट के अपसाइड है, वो भी ईयरली बेसिस पे, क्योंकि सुपर डुपर नंबर है नहीं। तो स्टॉक में गिरावट क्यों नहीं है? मतलब देखा जाए ये भी ltts जैसे नंबर प्रेजेंट किया या फिर उससे भी खराब, इसमें तो प्रॉफिट में सीधा डाउनफॉल है दो एक, एक सौ एक परसेंट के, तो स्टॉक में तो गिरावट होना चाहिए। दोस्तों गिरावट इसलिए नहीं हुआ क्योंकि ये गिरावट हमने पहले ही क्वार्टर थ्री में देख चुके थे, क्योंकि क्वार्टर थ्री में मैनेजमेंट ने खुद गाइडेंस दिया था कि हमारे क्यू फोर के नंबर खराब ही आने वाले, जिसकी वजह से जो गिरावट अभी होना चाहिए था वो गिरावट हमने पिछले थ्री मंथ पहले ऑलरेडी देख चुके हैं। तो LTI Mindtree लिमिटेड की बात करें, नंबर के बाद मैनेजमेंट ने कॉन्फ्रेंस कॉल के जरिए एक पॉजिटिव, अ, न्यूज हमारे सामने लाते हुए देखने को मिल रहा है। तो आप देख सकते हो कि मैनेजमेंट के ये मानना है कि उनके जो गाइडेंस था एफ आई ट्वेंटी मतलब क्वार्टर फोर तक खराब आने, हमें क्वार्टर फोर तक कंपनी के नंबर थोड़े से खराब ही देखने को मिला, पर उसके बाद जो कॉन्फ्रेंस कॉल था उन्होंने ये कहा कि अभी तक जो हमारे नंबर जितने भी खराब आने वाले थे वो आ चुके हैं और हमारे जो कमबैक आने वाले एक्चुअल में रिटर्न वो आपको next quarter F I twenty five से देखने को मिलेगा। और उसी के साथ कोई उन्होंने कुछ और भी चीजें मेंशन किया कि वो एक्सपांड करने जा रहे हैं capabilities and stronger partnership continue to reflect our order inflow and pipeline की बात करें तो, तो डेफिनेटली जो कमेंट्री कंपनी ने दिया है उसी के चलते हमने कल के दिन इस प्रकार की शानदार तेजी देखने को मिला। तो ठीक है, ये अब उम्मीद रहेगा, मतलब जितना इस कंपनी के जितने भी खराब नंबर आने वाले थे वो आ चुके हैं क्वार्टर फोर तक। अब जो next quarter one, quarter two, quarter three, quarter four आने वाले हैं वो एटलीस्ट जो एफ आई ट्वेंटी फोर था उससे बेटर आपको देखने को मिल सकता है। ये मैं नहीं, ये मैनेजमेंट के ये मानना है। तो देखते हैं किस प्रकार के क्वार्टर वन में नंबर आता है और अगर क्वार्टर फोर वन से अगर कंपनी के नंबर में रिकवरी आ जाए तो आपको पता है आज भी ये स्टॉक बहुत ज्यादा डाउन है टॉप लेवल से। अगर आप रफली भी देखोगे तो लगभग थर्टी फाइव परसेंट आपको डाउन नजर आएगा, एग्जैक्टली देखोगे तो इससे भी ज्यादा, तो बहुत बड़े क-, अ, गिरावट में है और उसी के साथ बहुत बड़े लंबे कंसोलिडेशन में भी लगभग दो से लेकर ढाई साल से। तो नंबर अगर वाकई पिछले अगले क्वार्टर से अच्छे आने लगे तो फिर से आपको कमबैक देखने को मिलेगा और इस बार से ऐसा आपको ये वाले लेवल को ब्रेकआउट देकर टेन थाउजेंड तक भी स्टॉक जा सकता है। मैं कुछ एक मतलब एक दो दिन की बात नहीं कर रहा हूँ, टेन थाउजेंड के डा-, जाने के लिए भी स्टॉक को टाइम लगने वाला है, बट पोटेंशियल इतना है कि लंबे अवधि में ये दस हजार या पंद्रह हजार भी आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है। तो किसी के पास अगर LTI Mindtree है तो निफ्टी फिफ्टी वाली कंपनी, एल एन टी ग्रुप की कंपनी और इनकी क्लाइंट बेस को देखोगे तो फॉर्च्यून फाइव हंड्रेड आपको इनकी क्लाइंट देखने को मिल जाएगा। तो कंपनी तो सॉलिड है, तो ठीक है, जितने खराब नंबर आने वाले थे वो आ चुके हैं। अब इनके नंबर आने वाले टाइम आपको सुधरते हुए या फिर रिकवर करते हुए आपको देखने को मिल जाए। और इसका भी सेम कि ये भी स्टॉक जब भी गिरावट दिखाते हैं तो बहुत बड़ी गिरावट, और जब भी कंसोलिडेशन दिखाते हैं तो वो भी दो दो साल तीन तीन साल स्टॉक लंबे कंसोलिडेशन में, और जब भी तेजी आता है वो तेजी भी बहुत बड़े तेजी होता है। तो ठीक है, अभी काफी टाइम हो गया, तो हो सकता है यहाँ से स्टॉक में एक कमाल की आपको रिवर्स गियर या फिर एक कमाल की रिकवरी देखने को मिले। तो कोई अगर जाना चाहते हैं तो राइट टाइम है, मैनेजमेंट की कमेंट्री भी पॉजिटिव है कि अगले क्वार्टर से कंपनी के नंबर अच्छे आने वाले हैं, थोड़ा बहुत रिकवरी आपको देखने को मिलेगा। तो अगर नंबर में रिकवरी आएगा तो डेफिनेटली स्टॉक इतना पिटा हुआ है तो स्टॉक में भी बहुत जल्दी आपको रिकवरी देखने को मिल जाएगा। तो अच्छी कंपनी आप जरूर इसके बारे में कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि आज भी स्टॉक टॉप लेवल से 35% डाउन है, जो कि बहुत ही ह्यूज डिस्काउंट होता है। तो अगर आप चाहो तो इसके बारे में जरूर डिस्कस कर सकते हो। अगला स्टॉक की बात करें तो Kpit technology. सो अगर हम Kpit की बात करें तो कल के दिन इस स्टॉक में एक अच्छे खासी तेजी थी, लगभग तीन सौ तीन परसेंट के। लेकिन इसके जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट रहेगा तो इसके भी क्यू फोर के नंबर इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि अगर आप इसके सिक्स मंथ की परफॉर्मेंस को देखोगे, हाँ ट्वेंटी नेट आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट तेजी जरूर न-, नजर आ जाएगा, लेकिन उसमें से फाइव मंथ से स्टॉक एक बहुत ही लंबे कंसोलिडेशन में और टॉप लेवल से नियर बाई आज भी आपको अठारह से लेकर बीस परसेंट डाउन भी देखने को मिल जाएगा। लेकिन ये डाउन, ये फिर कंसोलिडेशन, ये कुछ भी नहीं। अगर कंपनी के नंबर खराब आते हैं तो जिस प्रकार के स्टॉक ने प्रॉफिट दिखाया, मतलब पांच पांच साल में तेरह सौ, तेरह सौ परसेंट, और खास करके जो इस लेवल से स्टॉक ने रिकवरी दिखाना शुरू किया एक तरफा, उसके बाद स्टॉक में अभी तक कोई बड़ा करेक्शन आया नहीं। स्टॉक गिरा तो है आज भी बीस परसेंट, बट उस प्रकार की नहीं जिस प्रकार का करेक्शन हमने यहाँ पे, यहाँ पे देखा था। तो क्या अब ये कंपनी ऐसे नंबर दिखाएगा जो कि यहाँ पे रीजन बने स्टॉक में और भी फर्दर बीस परसेंट की करेक्शन हो? क्योंकि इस कंपनी की जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो दोस्तों कंपनी की कंसिस्टेंसी, और उसी के साथ साथ कोई नेगेटिव पॉइंट की बात करें तो स्टॉक के वैल्यूएशन, वैल्यूएशन से रिलेटेड कितने ज्यादा हमें कंसर्न देखने को मिला कि स्टॉक नौ सौ आएगा, कोई बोलता है कि स्टॉक हजार आएगा, फोर्टी परसेंट गिरेगा, फिफ्टी परसेंट गिरेगा। रीजन एक है कि इनके वैल्यूएशन ज्यादा है कि आने वाले टाइम में Kpit इतने अच्छे नंबर दिखा नहीं पाएंगे जो कि इसके वैल्यूएशन को, इस तेजी को, इस स्टॉक प्राइस लेवल को वो सस्टेन कर पाए। और अभी तक जो स्टॉक इस तेजी को सस्टेन कर पा रहे हैं, उसके बाद और फर्दर तेजी दिखा रहे हैं, उसके पीछे का रीजन ये है कि कंपनी के नंबर। अगर आप कंपनी के नंबर को देखोगे तो हर बार कंपनी के नंबर, प्रॉफिट, सेल्स, हर एक चीज कंपनी अच्छे नंबर प्रेजेंट करते हैं। और जो बाजार के एस्टिमेट होता है, हर बार बाजार एस्टिमेट को वो आराम से फुलफिल कर देते हैं। तो क्या इस बार जो बाजार के एस्टिमेट रहेगा उनतीस अप्रैल को लगभग एक सौ पैंसठ करोड़ का नेट प्रॉफिट बोल सकते हो, जो कि पिछले क्वार्टर से ज्यादा। सेल्स की बात करें तो तेरह सौ करोड़ का, जो कि पिछले क्वार्टर से भी ज्यादा। मतलब अभी तो इन कंपनी के जो नंबर रहेगा, कंपैरिजन होगा वो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे, क्योंकि कंपनी ने ऑलरेडी इस चीज को प्रूव करके दिखाया कि इनके नंबर हर बार क्वार्टर, क्वार्टर ऑन क्वार्टर अच्छे रहते हैं। तो इस बार भी उम्मीद होगा कि क्यू वन क्यू बेसिस पे आपका नंबर अच्छे होना चाहिए। तो देखते हैं उनतीस अप्रैल यानी कि नेक्स्ट वीक किस प्रकार के कंपनी के नंबर आते हैं, और इस बार भी अगर इस एस्टिमेट को कंपनी ने बीट कर दिया तो जो टॉप लेवल से डाउन है 1760 के लेवल से फिर से रिकवरी आएगा और शायद से इस बार आपको 2000 तक भी स्टॉक का टारगेट जाते हुए देखने को मिल सकता है। बट अगर आप नंबर खराब आता है तो ऊपर से आपको पता है कि ब्रोकरेज हाउस फिर से आ जाएंगे स्टॉक को डाउनग्रेड करने के लिए कि 1200 आएगा, 1000 आएगा, 1000 के नीचे होना चाहिए। तो और भी जितना गिरावट नंबर के चलते होना चाहिए और भी थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा गिरावट हो सकता है, स्टॉक एटलीस्ट एटलीस्ट 1200 या साढ़े बारह सौ तक भी स्टॉक आ सकता है, यानी कि और भी इस लेवल से 20% की गिरावट। तो इसलिए कोई जाने के बारे में सोच रहा है, फ्रीज बाइंग करने के बारे में सोच रहा है तो इग्नोर करो, क्योंकि नेक्स्ट हफ्ते कंपनी की शुरुआत में नंबर आने वाले हैं। नंबर तक रुक जाओ, क्या पता अगर नंबर खराब आए इस बार या बाजार को वो नंबर अच्छे ना लगे तो यही स्टॉक जो आज चौदह सौ पे खरीदने के बारे में सोच रहे हो ये आपको शायद से बारह सौ, साढ़े बारह सौ में भी आपको मिल सकता है अगर आप थोड़ा सा पेशेंस दिखाते तो। आखिरी स्टॉक की बात करें तो आइनॉक्स विंड लिमिटेड, अगर हम कल के दिन की बात करें तो लगभग point seven five four percent की गिरावट, लेकिन पिछले एक मंथ की बात करें तो ट्वेंटी परसेंट की तेजी, सिक्स मंथ में दो सौ, साल भर की बात करें तो पाँच सौ परसेंट, और पाँच साल में देखोगे तो पाँच साल तो कंप्लीट हुआ नहीं, 2019 है तो लगभग लगभग 920% की प्रॉफिट और स्टॉक एकदम टॉप पे। सो टॉप पे होने की रीजन और भी है कि हाल ही में इस कंपनी ने थ्री इस टू वन का बोनस अनाउंसमेंट किया था, यानी कि अगर आपके पास एक शेयर है तो उसके बदले आपको तीन शेयर दिया जाएगा। तो उसकी अगर किसी के पास है तो उनके लिए तो ये गुड न्यूज़ है, क्योंकि रिटर्न भी इसने अच्छे बना के दिया और ऊपर से एक कॉर्पोरेट एक्शन भी दिया है। तो किसी के पास है उनके लिए अच्छा, अगर किसी के पास है नहीं तो बोनस के चलते, स्प्लिट के चलते किसी भी स्टॉक में जाने की जरूरत है नहीं। अच्छे स्टॉक के साथ बने रहोगे तो इस प्रकार के कॉर्पोरेट एक्शन आपको अच्छे स्टॉक में भी फ्यूचर में देखने को मिल सकता है।